हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल CCC wifi study पर। तो आप सभी के लिए क्लास रेडी है, जल्दी से आप सभी क्लास को ज्वाइन कर लीजिए और शेयर कर दीजिए ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर सकें। आज इस क्लास में आप सभी के लिए 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शामिल किए गए हैं। ये सभी प्रश्न आपके होने वाले CCC exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। सो आप सभी इस क्लास को लास्ट तक जरूर देखें। और आप सभी को बता दें, इससे पहले जो भी हमने क्लास आपको कराए हैं आप भी उनकी प्रैक्टिस अवश्य कर लें, क्योंकि बहुत सारी क्लास हम ऑलरेडी आपको करा चुके हैं। जैसा कि हमने आपको बताया, CCC crash course नाम से जो प्लेलिस्ट है उसमें सभी क्लास चैप्टर वाइज कराए गए हैं। चैप्टर वाइज क्लास करना आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहाँ पर किसी भी चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा, यानी कि सभी क्लास चैप्टर वाइज आप कर सकते हैं। चैप्टर 1, 2, 3, 4, 5 ऐसे करके चैप्टर 9 तक के सभी से थोड़े थोड़े क्वेश्चन कराए गए हैं ताकि कहीं पर भी आपको दिक्कत ना आए, ठीक है। इसके अलावा जो भी Libreoffice से क्वेश्चन आते हैं या Libreoffice में Libreoffice Calc में बहुत सारे इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं, उनके लिए एक अलग से प्लेलिस्ट है। आपको Libreoffice नाम की प्लेलिस्ट में जाना है और वहाँ से वो इंपॉर्टेंट क्लास करने हैं। इसके अलावा CCC previous paper नाम से एक प्लेलिस्ट है जिसमें वो क्वेश्चन डिस्कस किए जाते हैं जो आप लोग का जब एग्जाम होता है, बच्चे हमारे पास क्वेश्चन भेजते हैं, उनको हम वहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो उस प्लेलिस्ट में जो क्लास आपको मिले उनको करना है। उससे आपको ये पता चलेगा कि आपके एग्जाम में कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं, बहुत सारे क्या मतलब ऐसे ही क्वेश्चन आपको मिलते हैं जो कि प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए होते हैं। तो इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी अपने एग्जाम को एक अच्छी ग्रेड में पास करने के लिए, ठीक है। और बाकी आप सभी रेगुलर क्लास करते रहिए। इसके अलावा अगर आपका कोई भी टॉपिक ऐसा है जो आपको समझ में ना आता हो या जहां पर भी आपको दिक्कत आती हो, आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम आपकी ज़रूर हेल्प करेंगे और उस पर एक अलग से क्लास देने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो चलिए आप सभी जल्दी से भाई शेयर करिए, उसके बाद सेशन को स्टार्ट करते हैं। और आज का सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। यहाँ पर आपको बताना है डैश कई फाइलों में ऑब्जेक्ट फाइलों को जोड़ सकता है। कई फाइलों में ऑब्जेक्ट फाइलों को जोड़ सकता है कौन? लिंकर, लोडर, इंटरप्रीटर या फिर कंपाइलर। और आप सभी बच्चों को बता दें, जिन बच्चों ने अभी तक हमारा ई बुक डाउनलोड नहीं किया है आप उसे डाउनलोड कर लें, क्योंकि वो ई बुक आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और CCC exam को बहुत ही ईजिली, बहुत ही आसानी के साथ आप उसे पढ़कर पास कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो वहाँ पर आपको 2000 से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे, जिसमें CCC जो चैप्टर वाइज क्रैश कोर्स हमने दिया है वो PDF भी शामिल है और जो आपका 1500 MCQs का PDF, दोनों को आपस में कंबाइन कर दिया गया है और लगभग 2000 से भी ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसमें शामिल हैं। साथ में जितनी भी आपकी शॉर्टकट की हैं, फुल फॉर्म है, ठीक है, वेब ब्राउजर शॉर्टकट की हैं, वो सारी चीज़ें वहाँ पे शामिल हैं, आप अभी उसे ले सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो ऑप्शन पहला है लिंकर, ठीक है, याद रखना है, option number A correct answer है।
क्वेश्चन नंबर सेकेंड में पूछा है प्रोग्राम लिखने के लिए एक संकेत क्या है जो गणना और एल्गोरिथम के निर्देश हैं। प्रोग्राम लिखने के लिए एक संकेत क्या है जो गणना और एल्गोरिथम के निर्देश हैं, बताइए। उसे कहते हैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। आपका ऑप्शन यहाँ पे डी है, एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। क्वेश्चन देखिए थर्ड में पूछा है निम्न में किसको लो लेवल लैंग्वेज कहा जाता है। क्वेश्चन को समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, समझ करके आपको जवाब करने हैं तभी आप सही आंसर भेज पाएंगे। तो यहाँ पे पूछा है निम्न में किसको लो लेवल लैंग्वेज कहा जाता है, मशीन लैंग्वेज, असेंबली लैंग्वेज, उपरोक्त दोनों या फिर कोई नहीं। तो देखो लो लेवल लैंग्वेज के अंतर्गत आपकी ये दोनों लैंग्वेज आती हैं जिसमें मशीन लैंग्वेज भी शामिल है और असेंबली लैंग्वेज भी शामिल है, इसलिए ऑप्शन सी आपका होगा। ये सभी दोनों कैसी हैं, लो लेवल लैंग्वेज है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, पूछा है कोबॉल, फोर्ट्रान और सी सभी डैश प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हैं। डैश के स्थान पर आपको भरना होगा ये चार ऑप्शन, इसमें से क्या होगा, सभी कैसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हैं, प्रोसीजर ओरिएंटेड हैं, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड हैं, फॉन्ट ओरिएंटेड हैं या फिर विजुअल बेसिक हैं। आपको आंसर करना है इसमें कौन सा सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर 4 आपके सामने है और इसमें जो राइट आंसर होगा ऑप्शन पहला होगा, प्रोसीजर ओरिएंटेड लैंग्वेज है। क्वेश्चन नंबर 5 में पूछा है एक ट्रांसलेटर को क्या कहते हैं जो इनपुट के रूप में असेंबली लैंग्वेज लेता है और आउटपुट के रूप में मशीनी लैंग्वेज कोड देता है। यानी कि ऐसे ट्रांसलेटर को क्या कहते हैं जो इनपुट में तो असेंबली लैंग्वेज का कोड लेता है और आउटपुट में क्या है, मशीन लैंग्वेज कोड देता है। ऐसे ट्रांसलेटर का नाम आपको बताना है, बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। ऐसे ट्रांसलेटर का नाम है असेंबलर। असेंबलर क्या करता है, असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज यानी कि कंप्यूटर की भाषा में कन्वर्ट करता है, ट्रांसलेट करता है, ठीक है। कंपाइलर की अगर बात करें तो कंपाइलर क्या करता है, कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल यानी कि हाई लेवल को मशीन लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है। कंपाइलर भी करता है और इंटरप्रेटर भी आपका जो हाई लेवल लैंग्वेज है उसको लो लेवल में यानी कि उसको मशीन कोड में कन्वर्ट करता है, ठीक है। बट इन दोनों में एक डिफरेंस है और ये पूछा भी जाता है कि कौन सा ट्रांसलेटर केवल एक स्टेटमेंट को एक बार में ही ट्रांसलेट करता है, यानी कि एक स्टेटमेंट एक बार में ट्रांसलेट करेगा फिर अगला स्टेटमेंट एक बार में ट्रांसलेट करेगा, ठीक है। तो इंटरप्रेटर क्या करता है, केवल एक कथन को पहले रीड करता है और ट्रांसलेट करता है, बट कंपाइलर पूरे स्टेटमेंट को एक ही बार में रीड करके ट्रांसलेट कर देता है। दोनों में आपको अंतर समझना है, दोनों का काम है हाई लेवल लैंग्वेज को ट्रांसलेट करना मशीन कोड में। किसका, कंपाइलर का भी यही काम है और इंटरप्रेटर का भी यही काम है।
बट इंटरप्रेटर जो होता है ये एक बार में एक ही स्टेटमेंट को रीड करके ट्रांसलेट कर पाता है। कंपाइलर पूरा स्टेटमेंट पढ़ करके उसको ट्रांसलेट कर देता है मशीन कोड में एक ही बार में, बट इंटरप्रेटर एक एक स्टेटमेंट को ट्रांसलेट करता है। ठीक है, ये आपको याद रखना। और इस प्रकार से क्वेश्चन आता है एग्जाम में, इसलिए हमने आपको ये समझाने की कोशिश की है। इस ऐसे क्वेश्चन आता है कि निम्न में कौन सा केवल एक स्टेटमेंट को एक बार में रीड करता है और मशीन कोड में ट्रांसलेट करता है, और चारों ऑप्शन आपके सामने होंगे, फिर आपका जवाब हो जाएगा इंटरप्रीटर। ओके, चलिए भाई अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 6 पूछा क्या है, जावा एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो डैश द्वारा विकसित की गई है। मीन्स जावा को किसने विकसित किया, ऐसा भी हो सकता है। क्वेश्चन पूछने का ढंग बदल सकता है, ये हम आपको बार बार समझाते हैं। और जिस बच्चे के समझ में ये बात आ गई, समझ लो वो अच्छे से पढ़ गया, है ना। क्वेश्चन का ढंग चेंज हो सकता है, इसीलिए आपको क्वेश्चन को समझना है ताकि आप उसको जवाब दे पाएं, चाहे किसी भी प्रकार से किसी भी वे में आपसे पूछें, आपको आंसर पता होगा। बताइए यहाँ पे क्या होगा राइट आंसर। तो याद रखना है जावा एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसे किसने विकसित किया, जेम्स गॉसलिंग, ऑप्शन पहला। रट लेना आपको ये सारे क्वेश्चन अच्छे से। बेसिक एक लैंग्वेज है, कैसी लैंग्वेज है ये, प्रोसीजरल लैंग्वेज है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है, या फिर दोनों, या फिर इसमें से कोई नहीं, नन ऑफ these. अब आपको बताना है इसमें कौन सा राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 7 आपके सामने है, एक प्रोसीजरल लैंग्वेज है, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट है। चलिए भाई क्वेश्चन देखिए, फोर्ट्रान का फुल फॉर्म क्या होता है। ये सभी बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है आपके ट्रिपल सी एग्जाम के लिए, बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में इस प्रकार से। तो यहाँ पर अभी आपको राइट आंसर देना है फोर्ट्रान का फुल फॉर्म क्या होता है। और जिन बच्चों ने क्लास को अभी तक लाइक नहीं किया, प्लीज़ आप सभी क्लास को लाइक कर दिया करें, शेयर भी करें उन बच्चों के पास जिनको ट्रिपल सी एग्जाम देना है, तो आप शेयर भी अवश्य किया करें, ठीक है। और जो भी साथी चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी ऑन करें ताकि नोटिफिकेशन आप लोगों को समय पर मिलते रहें। फार्मूला ट्रांसलेशन इसका फुल फॉर्म हो जाएगा, फार्मूला ट्रांसलेशन। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, उस त्रुटि को किस नाम से जाना जाता है जिसे कंपाइलर द्वारा ढूंढा जा सकता है? उस त्रुटि को किस नाम से जानते हैं जिसे कंपाइलर ढूंढ सकता है या कंपाइलर द्वारा ढूंढा जा सकता है? बताइए। उस त्रुटि को, उस एरर को क्या कहते हैं? सिंटैक्स एरर कहते हैं। तो ऑप्शन आपका पहला है सिंटैक्स एरर कहते हैं। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर देखिए अगला, मेमोरी और स्टोरेज के बीच में क्या अंतर है? मेमोरी और स्टोरेज के बीच में क्या अंतर है? मेमोरी अस्थाई है और स्टोरेज स्थायी है, मेमोरी स्थायी है और स्टोरेज अस्थाई है, मेमोरी धीमी है और स्टोरेज तेज है, या फिर उपरोक्त सभी। आपको बताना है मेमोरी और स्टोरेज में क्या अंतर है। बताइए बच्चों, जल्दी से बताना है आपको राइट आंसर। यहाँ पे क्या होगा सही जवाब, जल्दी से बताइए।
तो देखो यहाँ पर हो जाएगा मेमोरी अस्थाई है और स्टोरेज स्थायी है। ठीक है, मेमोरी अस्थाई है और स्टोरेज स्थायी है, तो यहाँ पर पहला ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन देखिए, ओरेकल डैश एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। ओरेकल डैश एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है, मींस किस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है? डेटाबेस का है, वर्ड प्रोसेसिंग का है, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का है, प्रेजेंटेशन ग्राफिक का है, किसका है बताइए। क्वेश्चन नंबर 11 आपके सामने है और यहाँ पे करेक्ट जवाब है डेटाबेस का। ओरेकल डेटाबेस एप्लीकेशन का उदाहरण है, ऑप्शन पहला राइट है। क्वेश्चन देखिए 12 में पूछा है, डैश पर्सनल कंप्यूटर को पारंपरिक रूप से सबसे सीमित जियोग्राफिकल एरिया के लिए जियोग्राफिकल एरिया के सिग्नल बिल्डिंग से जोड़ता है। ठीक है, यहाँ पे कुछ लिखने में मिस्टेक है, जियोग्राफिकल है यहाँ पे, ठीक है, जियोग्राफिकल एरिया के सिंगल बिल्डिंग से जोड़ता है, यहाँ पर सिंगल बिल्डिंग से जोड़ता है, ये है आपका क्वेश्चन। ठीक है, डैश पर्सनल कंप्यूटर को पारंपरिक रूप से सबसे सीमित जियोग्राफिकल एरिया के सिंगल बिल्डिंग से जोड़ता है, कौन सा ऐसा नेटवर्क है? लैन है, बैन है, मैन है या फिर WWW? तो देखो भाई, एक पर्सनल कंप्यूटर को आपस में पारंपरिक रूप से सबसे सीमित जियोग्राफिकल एरिया के सिंगल बिल्डिंग से जोड़ता है, जिसका नाम है लैन, यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क। ठीक है, लोकल एरिया नेटवर्क। और अगर बैन की बात करें तो ये बैन एक वाइड एरिया नेटवर्क है, है ना, वाइड एरिया नेटवर्क है जो पूरे वर्ल्ड वाइड में फैला हुआ नेटवर्क है। और मैन इसे कहते हैं मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। एक सिटी में ये नेटवर्क हो सकता है, सिटी के आसपास हो सकता है, यानी कि एक शहर तक सीमित हो सकता है आपका मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। बैन संपूर्ण भौगोलिक क्षेत्र में फैला हुआ नेटवर्क है, यानी कि पूरे वर्ल्ड वाइड में फैला हुआ नेटवर्क है। और लैन एक लोकल एरिया नेटवर्क है जो कि पर्सनल कंप्यूटर में हो सकता है, एक छोटी सी बिल्डिंग में हो सकता है, किसी स्कूल कॉलेज में हो सकता है। ठीक है, ये होता है लैन, जिसे कहते हैं लोकल एरिया नेटवर्क। अगला क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन आपके सेंसिटिव डाटा की सुरक्षा के लिए प्रयोग किया जाता है? जो भी आपका सेंसिटिव डाटा है उसकी सुरक्षा के लिए किसका इस्तेमाल होता है? Encryption, password, file locks, file permission. आपको बताना है इसमें कौन सा राइट आंसर है। इनमें से कौन आपके सेंसिटिव डाटा की सुरक्षा के लिए प्रयोग किया जाता है? तो इसमें करेक्ट जवाब है एनक्रिप्शन। ठीक है, एनक्रिप्शन मतलब जैसे ही कि सेंसिटिव डाटा की सुरक्षा के लिए कोई भी अगर सेंसिटिव डाटा है, मींस मान लेते हैं जैसे कि आपने अपना ईमेल आईडी लॉगिन करना चाहा और अपना यूजर नेम डालने के बाद में आपको अपना पासवर्ड डालना होता है, और जब आप अपना पासवर्ड डालते हैं तो जो पासवर्ड आप टाइप करते हैं वो आपको स्क्रीन पर नहीं दिखाई देता है, आपको स्टार दिखाई देता है, है ना। आपने 1 2 3 4 जो भी डाला बट वहाँ पे स्टार आपको दिखाई देता है, यानी कि वो क्या है, एनक्रिप्टेड है, है ना। वो इनक्रिप्टेड है, उसमें सिक्योरिटी दी गई है ताकि कोई उसको देख ना पाए, सुरक्षा के अकॉर्डिंग उसको इनक्रिप्ट कर दिया गया है, ठीक है, इसलिए ताकि उसको कोई देख ना पाए तो उसे एनक्रिप्शन कहते हैं। तो जो सेंसिटिव डाटा की सुरक्षा के लिए प्रयोग होता है उसको एनक्रिप्शन के नाम से जानते हैं। इसमें राइट आंसर आपका ऑप्शन पहला करेक्ट है। दिए गए विकल्पों में कौन सा कंप्यूटर में वास्तविक रूप में होता है? दिए गए विकल्पों में कौन सा कंप्यूटर में वास्तविक रूप में होता है? मेनू, प्रिंट, सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, इसमें से कौन सा राइट आंसर है? कंप्यूटर में वास्तविक रूप में होता है, क्या होता है? तो वास्तविक रूप में हार्डवेयर होता है, है ना। यानी कि हार्डवेयर क्या है, एक ऐसा पार्ट है, एक ऐसा डिवाइस भी आप उसको बोल सकते हैं, है ना, जिसे आप छू सकते हैं, टच कर सकते हैं, देख सकते हैं, वास्तविक रूप में होता है, रियल आपको दिखाई देता है, है ना। बाकी अगर सॉफ्टवेयर आप देख ही नहीं सकते हैं, प्रिंट, मेनू, ये सब सॉफ्टवेयर में आ जाते हैं, ठीक है। लेकिन हार्डवेयर, ये प्रिंटर मत समझना, इसका प्रिंटर नहीं है, प्रिंट है केवल, है ना। इसलिए हार्डवेयर होता है जो वास्तविक रूप में आपको दिखाई देता है। इनमें से कौन सा विकल्प आपको डॉक्यूमेंट में पेज नंबर, टाइटल आदि की सूचना देता है? क्वेश्चन नंबर 15 आपके सामने है, आपको बताना है इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा। कौन सा विकल्प आपको डॉक्यूमेंट में पेज नंबर, टाइटल और टाइटल आदि की सूचना देता है? हेडर एंड फुटर, ठीक है, तो ऑप्शन है B, header and footer. Question देखिए, इनमें से कौन सा विकल्प आपके लिखे हुए कार्य को बदलने में सहायक होता है? कौन सा विकल्प ऐसा है जो आपने कुछ लिखा है उसको एडिट करा देता है, उसको बदल देता है? एडिट, ऑप्शन बी, है ना, एडिट ऑप्शन बी आपका राइट है। क्वेश्चन देखिए, एक सॉफ्टवेयर का पहला उद्देश्य डाटा को डैश में बदलना होता है। एक सॉफ्टवेयर का पहला उद्देश्य क्या होता है? डाटा को मेमोरी में बदलना है, इंफॉर्मेशन में बदलना है, प्रोग्राम या ऑब्जेक्ट। तो इंफॉर्मेशन में बदलना है। एक सॉफ्टवेयर का पहला उद्देश्य डाटा को इंफॉर्मेशन में बदलना है। इनमें से कौन सा टर्म इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए प्रयोग में लाया जाता है? कौन सा टर्म इंटरनेट कनेक्टिविटी के प्रयोग में लाया जाता है? आपको आंसर करना है, इसमें कौन सा सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर 18 आपके सामने है।
कौन सा टर्म इंटरनेट कनेक्टिविटी के प्रयोग में लाया जाता है? तो TCP/IP right answer है यहाँ पे, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और IP मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल। इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर रिमोट कनेक्शन के लिए प्रयोग में लाया जाता है? कौन सा सॉफ्टवेयर रिमोट कनेक्शन के लिए प्रयोग में लाया जाता है, आपको बताना है कौन सा इसमें राइट आंसर है। टीम व्यूअर, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर टीम व्यूअर है, यानी कि ऑप्शन पहला करेक्ट है। टीम व्यूअर हो सकता है, या फिर अगर यहाँ पर एनीडेस्क दिया है तो एनीडेस्क भी एक सॉफ्टवेयर है जो रिमोट कनेक्शन के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो आपको नोट कर लेना है एनीडेस्क और टीम व्यूअर, जो भी दिया है उसको आप कनेक्ट कर सकते हैं। ये ऑप्शन पे डिपेंड करेगा कि आपके ऑप्शन में क्या दिया गया है। निम्न में किस संस्था ने 2011 में सागा 220 सुपर कंप्यूटर बनाया? इसरो, नासा, सीडैक या फिर बार्क? बताइए 20 का कौन सा राइट आंसर है? तो यहाँ पे सही जवाब है इसरो। ठीक है, ऑप्शन नंबर पहला करेक्ट है, इसरो। एक डेटाबेस में एडमिनिस्ट्रेटर क्या होता है? एक प्रोग्राम है, पर्सन, एप्लीकेशन, ऑपरेटिंग सिस्टम। एक डेटाबेस में एडमिनिस्ट्रेटर है, एक डेटाबेस में एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? ऑप्शन यहाँ पे वी है आपका, पर्सन। ठीक है, ऑप्शन we आपका राइट है, पर्सन। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में अधिकतम जूम कितना होता है? पावर पॉइंट में पूछा है, आपको मैक्सिमम जूम बताना है कितना कर सकते हैं। तो याद रखना है आप सभी बच्चों को, मैक्सिमम जूम पावर पॉइंट में कितना कर सकते हैं? 400% कर सकते हैं, 400% कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक यूजर द्वारा प्रयोग में लाया जाने वाला सॉफ्टवेयर है। सिस्टम सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, या इसमें से कोई नहीं। एक यूजर मतलब प्रयोक्ता या चलाने वाला है ना, एक यूजर द्वारा प्रयोग में लाया जाने वाला सॉफ्टवेयर क्या कहलाता है? उसे कहते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। वो होता है application software, option number V आपका राइट है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। ठीक है, और यहाँ पर सॉरी ऑपरेटिंग की स्पेलिंग में एरर है, ठीक है, तो यहाँ पर मिस्टेक है ऑपरेटिंग में। चलिए क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट आपको बताना है, निम्न में कौन सा वैध मेमोरी यूनिट नहीं है? कौन सा वैध मेमोरी यूनिट नहीं है बताइए? CB, KB, YV या PV। वैध कौन सा नहीं है? तो इसमें वैध CB memory नहीं है। ठीक है, CB जो है ये वैध मेमोरी यूनिट नहीं है, बाकी KV, YB और PB ये सभी हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, रैम डैश का हिस्सा है, keyboard, internet, system unit, monitor. इस अब बताना है आपको रैम किसका हिस्सा है। 25 में कौन सा राइट आंसर है? रैंडम एक्सेस मेमोरी किसका हिस्सा है? ये सिस्टम यूनिट का हिस्सा है, ऑप्शन सी राइट है। ना इंटरनेट का है, ना कीबोर्ड का है, ना मॉनिटर का है, सिस्टम यूनिट यहाँ पे सही जवाब है। कौन सा बटन अक्षरों संख्याओं को छोटा और बड़ा बनाता है और संख्या चिन्हों को और संख्या को चिन्हों में परिवर्तित करता है या परिवर्तित होता है? कैप लॉक है, नम लॉक है, शिफ्ट है या टैब है। कौन सा बटन अक्षरों संख्याओं को छोटा और बड़ा बनाता है, यानी कि अक्षरों को छोटा और बड़ा बनाता है और संख्या को चिन्हों में बदल देता है? तो यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा। शिफ्ट से क्या कर सकते हैं, जैसे आपने शिफ्ट के साथ में अगर आपने कोई भी, जैसे आपने शिफ्ट के साथ में 5 नंबर दबाया तो क्या होगा, परसेंट का चिन्ह बन जाएगा, ठीक है, परसेंट का चिन्ह बन जाएगा। शिफ्ट के साथ में अगर आपने 3 नंबर दबाया तो हैश का सिंबल बनेगा, 2 दबाया है ना, तो इस प्रकार से 2 दबाओगे तो @ का सिंबल बनेगा। तो ऐसे करके सिंबल भी बन जाते हैं। तो इसके लिए शिफ्ट की इस्तेमाल करते हैं और शिफ्ट के साथ में अगर आप कोई भी अल्फ़ाबेट टाइप करते हो तो स्मॉल या कैपिटल में उसे लिख सकते हैं। कैश मेमोरी किसके मध्य कार्य करती है? कैश मेमोरी किसके मध्य कार्य करती है, इसमें कौन सा राइट आंसर है? कैश मेमोरी CPU और रैम के मध्य कार्य करती है। तो यहाँ पर सही जवाब है ऑप्शन पहला, CPU और रैम के मध्य कार्य करती है। निम्न में कौन सा कंप्यूटर का सबसे छोटा रूप है? कंप्यूटर का सबसे छोटा रूप कौन सा है, ये आपको आंसर करना है। 28 का सही जवाब बताइए क्या हो जाएगा। कंप्यूटर का सबसे छोटा रूप कौन सा है? नोटबुक है। ऑप्शन पहला है आपका नोटबुक, ठीक है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए नोटबुक। और अगला क्वेश्चन है, सिस्टम को बूट करने के लिए निम्न में से कौन सा आवश्यक है? सिस्टम को बूट करने के लिए कौन सा आवश्यक है? तो राइट आंसर है ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑप्शन सी आपका राइट है यहाँ पे, ऑपरेटिंग सिस्टम। और अगला क्वेश्चन आपको बताना है, बेंडर द्वारा बनाए गए प्रोग्राम के संशोधन को डैश कहते हैं। बताइए, बेंडर द्वारा बनाए गए प्रोग्राम के संशोधन को क्या कहते हैं? तो इसमें कौन सा राइट आंसर है? और यहाँ पर सही जवाब है ओवरलैप्स, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ओवरलैप्स आपका सही आंसर है। और आज की क्लास बस यहीं तक थी। और अभी आप सभी को बता दें 9 बजे भी एक क्लास होने वाली है CCC exam के लिए, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप सभी 9 बजे वाली क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है। और इसके अलावा आप सभी हमारी वेबसाइट www.cccwifistudy.com पर अपने मॉक टेस्ट करते रहें। वहाँ पर ढेर सारे ऑनलाइन मॉक टेस्ट आपके लिए अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बारी बारी से कर सकते हैं और CCC exam को एक अच्छी ग्रेड में पास कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, thank you, good night to all, bye bye.